कहा जाता है कि एक शांप और एक आदमी एक दूश्य के जान का दुश्मन होता है पर भागलपुर जीले में एक युवक और उसके पडिवार वालों ने एक दोस्ती का पडिचे दिया है जैसे मानो की दूद का कर्ज हो या एक खोन का रिस्ता जी हां कहानी भागलपुर जीले के नातनगर ब्लॉग स्थित दिग्गी चौक के पंडित टूलर निवाशी पंकज नामक युवक के घर की है पंकज ने परोस के घर से एक वाइट कोबडा को पगड़ा था और उसे अपने घर की आंगन में एक डपे में बंद करके रखा और उसे रोजाना नहाना और भोजन में दूद मानो एक अजनवी दोस्त हो और उसे शरन दिया हो जानकारी मिलने के बाद गाउं के दर्जनों लोग उसके दर्शन करने पहुंचे और दर्शन करके पूजा अर्चना की वहीं विशैले शाप के बारे में जब वन विभाग को दाया गया तो वन विभाग के अधिकारियों ने तुरंत अपनी टीम को भेज कर शाप को अपने कबजी में ले रिया और वन विभाग ने पंकच के इसकारिये को शराहनियं बताया तथा एक शंदेश देते हुए कहा कि इलाके में अगर जहरीला शाप मिले तो उसे मारे न आप दुस्मन के तरह अगर व्यावार करेंगे तो वह भी उशी तरह व्यावार करेगा उन्होंने कहा कि हमें पंकच से शेख लेने चाहिए पंकच ने बताया कि जहरीले साप को बगल के घर में पकड़ा गया था और उसे वह अच्छा लगा तो एक अजनवी दोस्त के तर उसे रखने लगा और साथ ही रूजानाशनान और खाना पिना शमय पर देने लगा क्योंकि उसकी भी एक जीवन है पंकच ने बताया कि उसके शेवा करने से मानो उसे लग रहा हो कि मन की सारी ठकावट दोड़ो गई हो किसी भी जीव जन्तु को रखना उचित नहीं था इ इस कारिये के लिए पंकच को शभी ने सराहा बहुत राज सोचे प्रियास किये किसी को फॉन करें लेकिन नहीं समपर्फो पाया था तो हम आप लोग मिडिया को फॉन कियें खाने में चाहिए टेस्ट तो सुन्दरम है बेस्ट अब घर पर मंगवा कर खाएं सुन्दरम का खाना नवगचिया का सुप्रसित सुन्दरम रेस्टोरेंट फ्री होम डिलेवरी के लिए अभी कॉल करें 8969-339666 हमरा पता है नवगचिया ओटो स्टेंड मागाईत्री प्लाई के उपर सुन्दरम फैमली रेस्टोरेंट झाल